आपको ये मालूम है कि हिंदुस्तान में किसी को मालूम है कि अमेरिका में जितनी भी बोर्ड और डिरेक्टर्स की मीटिंग होती है किसी भी कमरे के अंदर उसको एक घंटे के लिए बंद कर दिया जाता है मालूम है आपको कमरे को क्यों इसलिए अमेरिका में वो टेक्नॉलिजी आ चुकी है कि वो कमरे अगर आपने खुला छोड़ दिया तो कोई भी आदमी ऐसी मशीन लेकर आ सकता है कि जिसमें वो पूरा एक घंटे तक वो जो बात हुई है वो सारा का सारा हवा के वात अवरम में रहता है वो सारी की सारी वो टेप कर सकता है एक घंटा लगता है तीसरा आपको मैं बता हूँ आप अमेरिका में ये इंस्ट्रक्शन्स हैं आज की तारीक में कि कोई भी एक्जेकिटिव परमात्मा के लिए अपना मुबाइल फोन यूज करने के बाद उसको कबारी को ना बीचे आपको मालूम है कितने के बिक रहे हैं होता क्या है आपने सिम कार्ड निकाल लिया सिम कार्ड से आपका प्रॉब्लम सॉल नहीं होगा सिम कार्ड का डेटा डेटरी में चला जाता है सुन लीजिए आप मेरी बात को सिम कार्ड का डेटा जो है वो ट्रांस्मीट हो जाता है आप आप ये प्रॉसेस को आप समझेए अमेरिका में इतनी दुकाने खुली हुई हैं पुराना टेली फून खरीदने के लिए मुबाइल फून लों सिरफ ये पूछते हैं बेटा एक किसका था किसका था अमेरिका में हर कंपनी ने इस्ट्रक्शन दी है कि जब आप सारा कुछ होता सिंटार्ड में हैं लेकिन सिंकाड़् से वो जो अगर काफी दिन तक वो बैटरी रही है तो वो सारा उसमें काफी हद तक पास हो जाता है सारे सीक्रेट फोन नंबर आ गए सारे वो आ आगए आप ये देखिए आप इस तरहां की दुनिया में रह रह रहे ह है मनीश जी तो आप देखें कि गूगल में आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं आप सिरफ कंप्यूटर पे रिकॉल हो जाते हैं अच्छा गूगल का जो पूरा सौफ़एर है आपने कभी गूगल की सौफ़एर सीडी दिखें कभी विक्तर नहीं है वो सारी और आपके सारे डॉक्यूमेंट्स आ जाएंगे अभी तक ये स्टडी नहीं हो पाई है मनीश जी कि क्या बारिश के समय क्या जब अंदर आता है क्या इसके अंदर एबरेशन आ सकती है अब एबरेशन मान दीजिए आपने ये यूनिक आइडेंटिटी कार्ट बना दिया ए आपने जब बनाया तो उस समय क्लाउड ठीक था या आपने जो क्लाउड सीड किया था इसका पर्टिकुलर क्लाउड सीडिंग होती है जो एक क्लाउड सीड किया जाता है उपर वो क्लाउड की एक सिच्वेशन थी उस क्लाइमेट में आपने जब उसको चेकिंग करना शु हो जाते हैं या दो परसेंट भी होना शुरू हो जाता या एक फरसेंट भी होना शुरू हो जाता है आप ने तो घरिक्तार करके उसको रात को बंद गदिया जेल के अंदर तो आप क्या इसमें इसकी क्या efficacy है ये बातें अभी तक हमारे देश का जो सबसे बड़ा दुर्फागी ये है कि जो जब बिटन जैसे देश ने आठ साल की study करने के बाद इसको reject कर दिया इस आइडिया को हम अभी तक technologically इतना proof कर नहीं पहुंचे हैं अगर किसी चीज़ की occurrence की possibility point zero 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 one हो तो उस system को तो मैं लेने को तैयार हूँ क्योंकि hundred percent कोई system नहीं हो सकता अगर एक percent भी अगर उसकी possibility है या दो परसेंट भी है तो आप उस दो परसेंट वाले को तो आपने नाप दिया और उसमें दो परसेंट अगर सही वाला गलत पकड़ा गया तो दो परसेंट गलत वाले भी तो सही निकले तो आपका परपस इफिट हो गया है झाल झाल